आज हम लोग बात करेंगे SiteGround hosting के डिटेल्ड review के बारे में। देखेंगे क्या SiteGround सही में एक King है hosting का या फिर इसमें भी कुछ ड्रॉबैक्स हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani और मैं यहाँ पर hosting, वीपीएन और डिजिटल टूल्स के रिव्यूज करता रहता हूँ। और SiteGround को मैं पिछले डेढ़ साल से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने इसके पहले भी एक SiteGround के ऊपर वीडियो बनाया था, लेकिन उसके बाद इसमें कई सारे चेंजेस हुए हैं। अब ये गूगल क्लाउड के ऊपर आ गया है, इसमें कुछ नए site tools आए हैं। तो आज का एक नया और ज़्यादा डिटेल्ड review रहेगा SiteGround का। अगर यहाँ पे SiteGround कंपनी के बारे में बात करें तो ये स्टार्ट हुई थी 2004 में, यूरोपियन बेस्ड कंपनी है ये। एंड तब से लेकर के काफ़ी अच्छी इन्होंने अपनी सर्विसेज को इम्प्रूव भी किया है। एंड इनके अबाउट अस पेज में जाओगे तो इनकी पूरी टीम भी दिखती है, तो it feels real, it feels good कि इसके पीछे कोई अकाउंटेबिलिटी लेने वाला है। I am always happy जब भी अबाउट अस पेज पे किसी टीम के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है। तो यहाँ पे अगर मैं अपनी वेबसाइट्स की बात करूँ तो मैंने इनका ये नया वाला प्लान लिया है GrowBig का, जो डॉलर फाइव पॉइंट नाइन फाइव का आता है। यहाँ पर मैंने दो वेबसाइट्स को होस्ट किया है, एक K P test hosting one dot X Y Z. यहाँ पर मैंने ओशियन डब्ल्यू पी थीम का यूज़ किया है, उसमें जिम टेम्पलेट का यूज़ किया है। मैं अपनी सारी testing के लिए इसी थीम और टेम्पलेट का यूज़ करता हूँ। और फिर मैंने यहाँ पर एक test K P test hosting two भी यूज़ करके देखा है। यहाँ पर मैंने एक ऐसी साइट बिल्डर का यूज़ करके वेबसाइट बना के देखी है। अगर मैं इसके ओवरव्यू की बात करूं तो जैसे ही आप लोग एंटर करते हैं इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर हम लोग जाएंगे वेबसाइट में, यहाँ पर वेबसाइट की लिस्ट आ जाएगी। नई वेबसाइट ऐड करनी है तो न्यू वेबसाइट आप लोग कर सकते हैं। तो ये कुछ वेबसाइट्स है जो मैंने अपने नए प्लान में होस्ट करके रखी है। तो इसमें जैसे के पी टेस्ट hosting वन पे मैं ऐसे जा सकता हूँ यहाँ पर एंड site tools पे जाऊँगा तो ये मेरा नया इंटरफेस खुल जाएगा। अब इसमें cpanel नहीं आता है, cpanel बंद हो गया है सभी कस्टमर्स के लिए, सभी नए कस्टमर्स के लिए, पुराने कस्टमर्स के लिए हो जाएगा जल्दी। तो ये इस टाइप का इंटरफेस आता है। एंड यहाँ पर आप लोग साइट पे जा सकते हैं, फाइल मैनेजर, एफटीपी, जितने सारे आप लोगों को वहाँ पे cpanel में फीचर्स मिलते थे वो यहाँ पर भी मिल जाएंगे। इनफैक्ट उससे अच्छा और इजी इंटरफेस ही ये रहेगा। यहाँ पर wordpress वन क्लिक इंस्टॉलेशन का सपोर्ट भी है, काफ़ी ईजी है wordpress को इंस्टॉल करना SiteGround के ऊपर। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा सर्वर रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिला है। मेरे सिंगापुर के सर्वर्स थे and overall A plus performance मुझे देखने को मिली है। स्पीड की बात करूँ तो बैंगलोर में मुझे 1.2 सेकंड का मिला है और सिंगापुर में मुझे 700 एम एस का देखने को मिला है। एंड यहाँ पर मैंने कोई एक्सटर्नल कैशे प्लगइन का नहीं यूज़ किया है, जो बाय डिफॉल्ट SiteGround की तरफ से आता है उनका कैशे प्लगइन और जो उनके कैशे की डिफॉल्ट सेटिंग्स रहती है उसी में मैंने ये सारी testing करी है। और अगर मैं इसको थोड़ा और ऑप्टिमाइज कर लूँ, जैसे जावास्क्रिप्ट को मिनीफाई कर दूँ, एचटीएमएल को मिनीफाई कर दूँ, वो सब उनके प्लगइन में ऑप्शंस रहते हैं। अगर मैं वो सब कर दूँ तो मुझे और अच्छी स्पीड मिल सकती है। तो गूगल क्लाउड आने के बाद में स्पीड में डेफिनेटली इंप्रूवमेंट हुए हैं SiteGround के ऊपर। कैशे मैनेजर की बात करूं तो यहाँ पर आप लोग को इनबिल्ट कैशे मैनेजर मिलता है और SiteGround की तरफ से उनका एक SiteGround ऑप्टिमाइजेशन का प्लगइन भी आता है wordpress के लिए, तो ये काफ़ी अच्छा प्लगइन लगा है मुझे। एंड ये वाला प्लगइन अगर आप लोग यूज़ कर लोगे तो आप लोगों को किसी और एक्सटर्नल प्लगइन की नहीं ज़रूरत पड़ेगी, ना आप लोगों को कोई पेड प्लगइन लेना पड़ेगा। काफ़ी पावरफुल प्लगइन है, सारी चीज़ें कर सकता है, मिनीफाई कर सकता है, मीडिया ऑप्टिमाइजेशन कर सकता है, इमेज को ऑप्टिमाइज कर सकता है, सारे जो भी असेंशियल चीज़ें हैं वो आप लोगों को इस प्लगइन में मिल जाएगी। अप टाइम की बात करूँ तो मैं पिछले डेढ़ महीने से नई वाली hosting को यूज़ कर रहा हूँ एंड मुझे अभी तक किसी भी टाइप का downtime नहीं देखने को मिला है। हंड्रेड परसेंट यहाँ पे मेरा अप टाइम रहा है। पिछले बारह सौ घंटों से कोई मुझे downtime नहीं देखने को मिला है अप्रॉक्स। एंड अगर मैं यहाँ पे अपने पुरानी वेबसाइट्स पे जाऊँ, जो पुराने मेरे पुराने SiteGround पे जो होस्टेड है उस पे जाऊँ तो उस पे बीच बीच में अनअवेलेबल हुआ है, लेकिन जैसे मैं उसको दिसंबर से लेके देख रहा हूँ, दिसंबर स्टार्टिंग से लेके लास्ट ईयर दिसंबर स्टार्टिंग, दिसंबर 2019 से लेके मैं इसको देख रहा हूँ एंड अभी तक एज ऑफ मई एंडिंग मुझे ज़्यादा downtime नहीं देखने को मिला है। बीच बीच में सात मिनट, एक मिनट, नौ मिनट एंड फरवरी से मार्च से लेकर के मुझे अभी तक कोई भी downtime नहीं देखने को मिला है पिछले तीन महीने में। तो SiteGround पे आप लोगों को काफ़ी अच्छा अप टाइम देखने को मिलेगा। load test की बात करूं तो load test में भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मुझे मिले हैं। यहाँ पर मैंने 50 वर्चुअल यूजर्स को भेजा था एंड जो ब्लू लाइन है वो मेरी वो स्ट्रेट है, मतलब ज़्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं हुए हैं, कोई भी एच टी टी पी फेलियर्स नहीं हुआ है। तो load test भी काफ़ी ईजिली इसने पास किया है। डेटा सेंटर्स की बात करूं तो यूएस, यूके, नीदरलैंड्स और सिंगापुर में इसके डेटा सेंटर्स पहले से थे। अभी रिसेंटली दो और नए डेटा सेंटर्स आ गए हैं, एक जर्मनी में आ गया है एंड एक ऑस्ट्रेलिया में आ गया है। बैकअप्स की बात करूं तो 30 दिन के आप लोगों को ऑफ सर्वर्स बैकअप देखने को मिलते हैं, जो कि काफी इजी टू यूज है और वन क्लिक रिस्टोरेशन का ऑप्शन भी अवेलेबल है। इनोड काउंट की बात करूं तो स्टार्टअप में आपको 1.5 लाख का मिलता है, ग्रो बिग में आप लोगों को 3 लाख का मिलता है और जो गो गीक वाला प्लान है इसमें आप लोगों को फोर लाख, फोर पॉइंट फाइव लाख तक का मिलता है। कस्टमर सपोर्ट की बात करूं तो twenty four by seven live chat support मिलता है, जो कि टेक्निकल भी है, अच्छा भी है और कोई भी कॉल सपोर्ट नहीं देखने को मिलता है। लाइव चैट सपोर्ट मेरे एक्सपीरियंस में अच्छा रहा है, फास्ट रहा है, लेकिन कभी-कभार रेयर केस सिनेरियो में उसमें वेटिंग टाइम ज़्यादा आ जाता है, मान लो 40 मिनट 50 मिनट तक मैंने देखा है, लेकिन यूजुअली पाँच मिनट के अंदर अंदर रिसीव कर लेते हैं। प्राइसिंग की बात करें तो जैसे आप लोग SiteGround पे जाओगे, hosting पे जाओगे तो आपको ये सारे ऑप्शन दिखेंगे, web hosting, WordPress hosting, WooCommerce hosting और क्लाउड hosting. आज हम लोग शेयर्ड hosting की बात कर रहे हैं तो ये तीन प्लान शेयर्ड hosting के लिए रहेंगे। यूजुअली आप लोग wordpress hosting पे जाओ, बेस्ट है, wordpress भी यहाँ पे होस्ट कर लोगे एंड अगर आपको cpanel की भी ज़रूरत रहेगी तो भी वो मिल जाएगा। अगर आप लोग को ई कॉमर्स खोलना है तो वू कॉमर्स पे जाओ, web hosting पे भी जा सकते हो लेकिन wordpress hosting पे जाओ, दोनों सेम ही है। तो स्टार्टअप, ग्रो बिग और गो गीक ये तीन प्लान है। स्टार्टअप प्लान 3.95 से शुरू होता है, गो गीक ट्वेल्व डॉलर्स तक जाता है पर मंथ।
तो वैसे तो तीनों ही प्लान अच्छे हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी लोगों के लिए अच्छा रहेगा वो रहेगा ग्रो बिग प्लान, जो होता है अराउंड सिक्स डॉलर पर मंथ से स्टार्ट। नाउ इनके रिन्यूअल रेट्स काफ़ी हाई हैं, डॉलर ट्वेंटी का है, सेवेंटी परसेंट ज़्यादा है इनके रिन्यूअल रेट्स। तो हो सके तो एक साथ तीन साल का ही परचेस कर लेना। अगर मैं पेमेंट ऑप्शंस की बात करूँ तो आप लोग इंटरनेशनल क्रेडिट या फिर डेबिट कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, नेट बैंकिंग वगैरह अवेलेबल नहीं है। एंड यहाँ से आप लोग अपने डेटा सेंटर्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं कहाँ पे आप लोगों को चाहिए। और पीरियड में 12 मंथ्स, 24 मंथ्स, 36 मंथ तीनों के लिए सेम ही डिस्काउंट रहेगा। ऐसा नहीं रहेगा कि तीन साल के लिए ज़्यादा डिस्काउंट है, दो साल के लिए कम है, तीनों के लिए सेम ही डिस्काउंट रहेगा। एंड इसमें जो आप लोगों को एक चीज़ नहीं लेनी है वो है ट्रायल पैकेज। ट्रायल पैकेज में आप लोगों को एक महीने का फाइव पॉइंट नाइन फाइव डॉलर्स का मिलेगा और पच्चीस डॉलर की सेटअप फीस भी रहेगी। चलो ये तो रहेगा। एंड इसके बाद जब आप लोग इसको रिन्यू करोगे तो रिन्यूअल की फीस नॉर्मल वाली जो फीस है वो लगेगी, जो डिस्काउंटेड प्राइस है वो नहीं मिलेंगे। तो ट्रायल पैकेज कभी भूल के भी मत लेना। अगर आपको ट्रायल करना ही है तो एक साल का ले लेना एंड देन एक महीने में अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छी नहीं लगी तो रिफंड क्लेम कर लेना। तीस दिन के अंदर आप लोग रिफंड क्लेम कर सकते हो। और अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक में जा सकते हो, वो मेरा एफिलिएट लिंक है। मतलब अगर आप लोग उससे परचेज करोगे तो मुझे कमीशन मिलेगी बिना आपके किसी एक्स्ट्रा कॉस्ट को पे किए हुए। इससे मुझे हेल्प मिलती है कि मैं इस टाइप के डिटेल्ड रिव्यूज कर पाऊँ और इस चैनल को भी ग्रो कर पाऊँ। एसएसएल की बात करूं तो आप लोगों को अनलिमिटेड वेबसाइट्स के लिए एसएसएल मिलता है। सीडीएन की बात करूं तो फ्री क्लाउडफ्लेयर सीडीएन का ऑप्शन है। स्टेजिंग का यहाँ पे फीचर भी मिलता है, मतलब स्टेजिंग तब यूज में आती है जब आप लोगों को अपनी वेबसाइट में कुछ testing करनी हो, तो वो testing आप लोग बैकएंड पे करते हो, एक कॉपी पे करते हो अपनी वेबसाइट की, जो कि लाइव वेबसाइट के ऊपर विजिबल नहीं होता है जब तक आप लोग उसके चेंजेस को फाइनलाइज नहीं कर देते। मान लो मुझे एक थीम को चेंज करना है तो मैं उसकी एक स्टेजिंग कॉपी बनाऊंगा, उस थीम में चेंजेस कर लूंगा, देखूंगा कि वो वेबसाइट कैसे लग रही है, क्या उसमें सारी चीज़ें अच्छे से फंक्शन कर रही है कि नहीं कर रही है। एंड जब वो फाइनलाइज हो जाएगी तब मैं उसको रियल वेबसाइट पे, अपनी जो लाइव वेबसाइट है वहां पे पुश कर दूंगा। माइग्रेशन की बात करूं तो कोई भी फ्री माइग्रेशन नहीं मिलता है। पहले फ्री माइग्रेशन थे, अभी रिसेंटली उन्होंने हटा दिए हैं। अब आप लोगों को डॉलर थर्टी पर माइग्रेशन पे करना पड़ेगा अगर आप लोग चाहते हो कि वो लोग आपकी वेबसाइट को माइग्रेट करें तो। वरना इनका एक प्लगइन भी है जो कि काफ़ी इजी टू यूज़ है कि SiteGround पे कैसे माइग्रेट करना है। बहुत अच्छा प्लगइन है, बहुत इजी टू यूज़ प्लगइन है एंड काफ़ी पावरफुल प्लगइन भी है। आप लोग उसको इजीली यूज़ करके वेबसाइट माइग्रेट कर सकते हो। सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो PHP 7.4 यहाँ पर अवेलेबल है, जो कि अच्छी बात है। पाइथन 3.7 सपोर्टेड है और पर्ल नोड जेएस का सपोर्ट नहीं मिलेगा आप लोगों को। साइट बिल्डर की बात करूं तो यहाँ पे वीबली साइट बिल्डर अवेलेबल है and it is one of the best site builders जो मैंने एक शेयर्ड hosting में यूज किया है। काफी इजी टू यूज है एंड काफी अच्छा साइट बिल्डर है शेयर्ड hosting के लिए। यहाँ पर साइट बिल्डर की भी अलग से प्राइसिंग लगेगी। एक तो फ्री वाला है जिसमें simple drag and drop builder है, देन यहाँ पर तीन चार और पैकेजेस हैं इनके, स्टार्टर, प्रोफेशनल, बिजनेस। अगर आपको स्टार्ट करना है साइट बिल्डर के थ्रू तो फ्री वाला पैकेज सफिशिएंट रहेगा एंड देन धीरे धीरे आप लोग अपग्रेड कर सकते हो। डोमेन्स की बात करूं तो आप लोगों को फ्री टेम्पररी डोमेन मिलेगा, लेकिन कोई भी प्राइमरी डोमेन नेम फ्री में नहीं मिलेगा जैसे बाकी hosting में मिलता है। जब आप उनकी एक साल की hosting लेते हो तो यहाँ पर अगर आप लोग एक साल की ले लो, तीन साल की ले लो, कितने भी साल की ले लो, आप लोगों को कोई भी फ्री डोमेन नहीं मिलेगा। ईमेल्स की बात करूँ तो यहाँ पर अनलिमिटेड ईमेल अकाउंट्स हैं, लेकिन वो लोग साइज से लिमिटेड है। पहले वाले प्लान में 2000 MB रहेगी, देन 4000 MB रहेगी, देन 6000 MB रहेगी। पीसीआई कंप्लायंस की बात करूं तो SiteGround पहले पीसीआई कंप्लायंट थी लेकिन अब नहीं है। अगर आप लोगों को नहीं पता है पीसीआई कंप्लायंस क्या होती है तो अभी उसमें ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं है। ये शेयर्ड hosting में वैसे भी यूजुअली प्रोवाइड नहीं होती है। जस्ट बिकॉज SiteGround इसे पहले प्रोवाइड करता था, अब नहीं करता है, तो मैंने इसे इंक्लूड कर दिया है यहाँ पर। यहाँ पर आप लोगों को टीम कोलैबोरेशन के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं और सिक्योरिटी भी इनकी अच्छी है, अभी तक कुछ ज़्यादा इश्यूज नहीं आए हैं। तो अगर अभी तक का आपको ये डिटेल्ड review अच्छा लगा है तो उसको ज़रूर थम्स अप दे दीजिएगा। It really helps me and motivates me a lot. तो अब अगर मैं इसके प्रोस के बारे में बात करूं तो यहाँ पर आप लोगों को एक अच्छी स्पीड मिलती है, गूगल क्लाउड के थ्रू सपोर्टेड है, इनका कस्टमर केयर काफ़ी अच्छा है। आप लोगों को एक पावरफुल कैशे प्लगइन मिलता है, बैकअप और रिस्टोर के अच्छे ऑप्शंस हैं, वीबली साइट बिल्डर का सपोर्ट है and one click WordPress installation भी मिल जाता है। अब अगर मैं इसके कॉन्स की बात करूं तो जो इसकी रिन्यूअल प्राइसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा है, कोई भी फ्री माइग्रेशंस आप लोगों को नहीं मिलते हैं। इसमें, इसमें जो स्टोरेज स्पेस मिलती है वो काफ़ी कम है, जैसे पहले वाले प्लान में दस जीबी, फिर बीस जीबी एंड देन फोर्टी जीबी। पहले ये भी थर्टी जीबी थी, अभी रिसेंटली इसे फोर्टी जीबी किया गया है और कोई भी फ्री डोमेन यहाँ पर नहीं देखने को मिलता है। Now will I recommend it? मेरे हिसाब से it is the best shared hosting for WordPress out there. हाँ, थोड़ी एक्सपेंसिव है, लेकिन जब आप लोग इसके बाकी फैक्टर्स को कंसिडर करते हो, इसकी स्पीड, इसकी रिलायबिलिटी, इसकी सिक्योरिटी, इनका सपोर्ट, इनका बैकअप ऑप्शन, इनका पावरफुल प्लगइन जो आता है, इनका कैशे सिस्टम, इन सबको जब आप लोग एक बंडल में पैक करते हो तो फिर मुझे ये वर्थ इट लगता है। And it is one of the most reliable hostings out there. पिछले पाँच साल से ये लोग टॉप पर हैं, उस पोजीशन को ये लोग मेंटेन कर रहे हैं, कॉन्स्टेंटली अपने वेबसाइट को इंप्रूव कर रहे हैं, अपनी सर्विसेज को इंप्रूव कर रहे हैं। So if I have to bet my money on a shared hosting तो मैं SiteGround को चूज करूंगा। लेकिन अगर आप लोगों का बजट उतना नहीं है तो फास्ट कॉमेट भी एक अच्छा ऑप्शन है थोड़े कम बजट में। और अगर आप लोगों का बजट बहुत ही कम है तो होस्टिंगर एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। एंड अगर आप लोगों की वेबसाइट में ट्रैफिक ज़्यादा आती है, एक लाख के ऊपर आपकी ट्रैफिक आ रही है, तो आप लोगों को क्लाउडवेज की तरफ देखना चाहिए। So that will be all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.